Hello everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज के क्लास में डिस्कस करेंगे बजट से related top twenty questions. Friends, अगर आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल रहने वाली है। तो चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। आम बजट 2022-23 किसने पेश किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा इसे पेश किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में पहली बार पेपर रहित यूनियन बजट पेश किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2021 में। फ्रेंड्स, कोविड 19 महामारी आने के बाद वर्ष 2021-22 का बजट कागज रहित पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में क्रिप्टो करेंसी पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तीस प्रतिशत। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 1 फरवरी 2022 को केंद्रीय बजट पेश किया। बजट के दौरान वित्त मंत्री ने घोषणा की कि वर्चुअल डिजिटल संपत्तियों के हस्तांतरण पर 30 प्रतिशत कर लगाया जाएगा। यह नया नियम 1 अप्रैल से लागू होगा। अब डिस्कस कर लेते हैं क्रिप्टो करेंसी के बारे में, जो कि आगामी परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। क्रिप्टो करेंसी क्या है? तो यह एक डिजिटल परिसंपत्ति है जो विनिमय के एक माध्यम के रूप में काम करती है। पहली क्रिप्टो करेंसी है बिटकॉइन। क्रिप्टो करेंसी की शुरुआत कब हुई थी? 2009 में सातोशी नाकामोतो द्वारा इसे शुरू किया गया था। भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए देश का पहला crypto इंडेक्स आई सी फिफ्टीन किसने लॉन्च किया है? क्रिप्टो वायर ने। किस देश ने भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने और विनियमित करने का निर्णय लिया है? क्यूबा ने। हाल ही में बिटकॉइन के संस्थापक सातोशी नाकामोतो की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया गया है? हंगरी में। बिटकॉइन को राष्ट्रीय मुद्रा के रूप में अपनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? अल सल्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रेल बजट को केंद्रीय बजट में कब सम्मिलित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2017 में। फ्रेंड्स, 2017 में केंद्र सरकार ने रेल बजट को केंद्रीय बजट में शामिल कर दिया था। 2017 में अरुण जेटली संसद में संयुक्त केंद्रीय बजट पेश करने वाले पहले वित्त मंत्री बने थे।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, बजट ड्राफ्ट पेपर किस रंग का होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, नीले रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वित्त मंत्री ने सबसे ज़्यादा दस बार बजट पेश किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोरारजी देसाई ने। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के मंत्रिमंडल में वित्त मंत्री रहे मोरारजी देसाई ने कुल दस बार बजट पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्षिक बजट पेश करने वाली देश की प्रथम महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने 1970 में बजट पेश किया और इसी के साथ बजट पेश करने वाली वो पहली महिला बनी थी। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि दूसरी महिला कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला बजट किसने पेश किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जेम्स विल्सन ने। भारत में पहली भारत में पहली बार बजट 7 अप्रैल 1860 को पेश किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी से जुड़े स्कॉटिश अर्थशास्त्री एवं नेता जेम्स विल्सन ने इसे पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अंग्रेजी परंपरा के मुताबिक बजट शाम पाँच बजे पेश होता था। वर्ष 2021 में इसे बदलकर 11 बजे कर दिया गया था। किस वित्त मंत्री द्वारा पहली बार बजट 11 बजे पेश किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जसवंत सिंह द्वारा। फ्रेंड्स 1999 से पहले तक आम बजट शाम पाँच बजे पेश होता था, लेकिन 1999 में जसवंत सिंह ने यह परंपरा बदलते हुए 11 बजे इसे पेश करने की परंपरा रखी। वहीं साल 2016 तक फरवरी महीने के आखिरी दिन आम बजट पेश किया जाता था, लेकिन 2017 में इसे बदलकर 1 फरवरी कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो इसका राइट आंसर होगा option D, R K Shanmukham Chetty ने। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस वार्षिक केंद्रीय बजट को काला बजट कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बजट उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर को। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के बजट को काला बजट कहा जाता है। इसकी वजह थी कि उस वर्ष के दौरान राजकोषीय घाटा 550 करोड़ रुपए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आर्टिकल 112।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में भारत के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है, जो कि भारतीय गणराज्य का वार्षिक बजट होता है, जिसे प्रत्येक वर्ष फरवरी के पहले कार्य दिवस को भारत के वित्त मंत्री द्वारा संसद में पेश किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2022-23 पेश करते हुए बताया है कि वित्त वर्ष 2023 में कितने किलोमीटर हाईवे तैयार किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पच्चीस हजार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक फरवरी को घोषणा की है कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कितने घरों को लाभार्थियों के रूप में पहचाना जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी साठ हजार। अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के अनुसार अगले तीन वर्षों के दौरान कितने पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल विकसित किए जाएँगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कुल सौ। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया है कि पीएम ई विद्या के one class one TV channel कार्यक्रम को 12 से कितने टीवी चैनलों तक बढ़ाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 200 चैनल। आगे देखेंगे, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि PM e Vidya one class one TV channel कार्यक्रम को 12 से 200 टीवी चैनलों तक बढ़ाया जाएगा। यह सभी राज्यों को कक्षा एक से 12 तक क्षेत्रीय भाषाओं में सप्लीमेंट्री शिक्षा प्रदान करने में सक्षम बनाएगा। इसके साथ ही एक डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाए जाने की भी घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के अनुसार अगले तीन साल में कितने वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण एवं विकास किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुल 400। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में केंद्रीय बजट 2022-23 पेश करते हुए बताया कि अगले तीन साल में 400 वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण और विकास किया जाएगा। इन ट्रेनों को यात्रियों के लिए सफ़र के दौरान बेहतर अनुभव के अनुरूप तैयार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस साल सबसे लंबा भाषण दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए साल 2020 में। आगे डिस्कस कर लेते हैं।
साल 2020 में वित्त मंत्री का बजट भाषण सबसे लंबा था, तब उन्होंने दो घंटे बयालीस मिनट का भाषण दिया था। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 1 फरवरी 2022 को अपना सबसे छोटा भाषण यानी कि लगभग 90 मिनट का भाषण दिया है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निर्मला सीतारमण लगातार कितनी बार केंद्रीय बजट पेश किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चार बार। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मोदी सरकार का कुल दसवां और अपना चौथा बजट पेश किया है। तो ये थे बजट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आप लोगों की कल की करंट अफेयर की क्लास नहीं हो पाएगी, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग कल का करंट अफेयर भी कवर कर लेंगे। तो आज की क्लास हमारी यही समाप्त होती है। Thank you, thank you so much.